क्या आप सभी को लगता है कि ChatGPT सबकी जॉब को खा सकता है? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। लेकिन अभी करंट के सिनेरियो को देखते हुए चलें तो ChatGPT आपकी बहुत ज्यादा हेल्प कर सकता है। लेकिन इसी तरह से ChatGPT खुद ब खुद सीखता रहा और नई नई चीजें डेवलप करता रहा तो एक ना एक दिन आपकी जॉब को बिल्कुल खतरा हो सकता है। लेकिन आप निश्चिंत रहिए, अभी आपकी जॉब को कोई भी खतरा नहीं है ChatGPT से। हाँ, लेकिन आपकी programming स्किल्स को यदि आपको बढ़ाना है तो आपको खुद को यहां पर चीजें सीखनी पड़ेगी। हाँ, आपकी कुछ कुछ हेल्प कर सकता है आपके ChatGPT. देखिए, जैसा कि आपको टाइटल से पता चल चुका होगा कि आज हम यहाँ पर ChatGPT की हेल्प से स्नेक वाला गेम यहाँ पर बनाने वाले हैं। WsCube Tech के चैनल के ऊपर स्नेक वाला गेम पहले से बिल्ड हो चुका है। यदि मैं आपको दिखाऊं यहाँ पर तो देखिए, ये एक वीडियो है जिसके अंदर मैम ने आपको स्नेक वाला गेम बना के दिखाया था यूजिंग अ Python. हम भी आज यही गेम बनाने वाले हैं using a ChatGPT. Hey everyone, once again welcome to WsCube Tech, myself Gaurav। और आज की इस वीडियो के जरिए हम सीखने वाले हैं कि ChatGPT की हेल्प से आप किस तरह से गेम बिल्ड कर सकते हैं। अब देखिए, इस ChatGPT की हेल्प से जब भी आप गेम बिल्ड करने जाएं तो वो इतना परफेक्टली आपको गेम बिल्ड करके नहीं देगा, लेकिन आपको एक हेल्प कर देगा जिससे आप परफेक्टली अच्छा एक गेम बिल्ड कर सकते हैं, एक गेम डेवलप कर सकते हैं यहाँ पर। अब जैसे देखिए, WsCube Tech के चैनल पे मैम ने ये आपके सामने गेम बना के दिखाया है यहाँ पर। और यदि इस गेम की लेंथ देखें तो ऑलमोस्ट 37 मिनट तक मैम ने समझाया है कि गेम के अंदर कौन सी चीजें कैसे लगानी है, किस तरह से बिल्ड करनी है। अच्छा, ये तो बहुत ही फास्ट है, मतलब यहाँ पर बहुत ही अच्छे तरीके से समझा रखा है, क्योंकि आपने क्या कर रखा है, Pygame वगैरह ये पहले से सीख रखे होंगे तो आपके पास बहुत काम का है। लेकिन यदि यही काम आप ChatGPT से करना चाहें तो आप बिल्कुल बहुत ही आसानी से ChatGPT से कर सकते हैं विद इन अ वन लाइन से। बस आपको एक लाइन लिखनी है और उससे ChatGPT आपके पास क्या करेगा, ये वाला जो गेम है वो आपको बिल्ड करके दे देगा। अब देखिए इसके अंदर क्या ड्रॉबैक आने वाली है, क्या बेनिफिट होने वाले हैं, इन सारी चीजों के बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले हम यहां पर इस गेम को बिल्ड करते हैं। चलिए, गेम बिल्ड होने में कुछ टाइम लगेगा, जितने में हम बहुत सी बातें करेंगे इसके बारे में। चलिए, तो मैं यहाँ पे करता हूँ, गूगल सर्च पे आता हूँ और मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ ChatGPT. अब ChatGPT लिख दिया है और एक पर मैं क्लिक करता हूँ। अब इसके लिए क्या होना चाहिए आपका, इसके ऊपर अकाउंट होना बहुत ज्यादा जरूरी है। यदि इसके ऊपर अकाउंट नहीं है तो प्लीज अपना इसके ऊपर आप अपना अकाउंट बना लें, क्योंकि ये आपकी बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है अपनी programming के अंदर। आप किसी भी तरह की programming करते हो, Python programming के बारे में नहीं कह रहा, किसी भी और programming के अंदर काम कर रहे हैं तब भी ChatGPT आपकी बहुत हेल्प करने वाला है। या कोई आप दूसरा काम कर रहे हैं जैसे कि एसईओ का काम कर रहे हैं तो वहां पे भी कंटेंट राइटिंग का काम कर रहे हैं, वहां पे भी आपकी ChatGPT बहुत हेल्प करने वाला है। चलिए इसको यूज करते हैं। तो मैं ट्राई ChatGPT के ऊपर क्लिक करता हूं और ट्राई ChatGPT के ऊपर ChatGPT जो है हमारा वो ओपन हो रहा है यहाँ पर, और एकदम न्यू चैट हम करने वाले हैं। और न्यू चैट करने के बाद में हम क्या लिखने वाले हैं, Python के थ्रू हम गेम बिल्ड करने वाले हैं, किसका, स्नेक वाला।
ऑलरेडी मैंने एक बार ट्राई कर रखा है यहाँ पर, लेकिन मैं आपके सामने एक बार फिर से करके दिखा रहा हूँ यहाँ पर कि आप Python के थ्रू कैसे गेम बिल्ड कर सकते हैं। तो मैंने Python लिखा यहाँ पर और मैंने लिखा यहाँ पर कौन सा गेम बना रहे हैं हम, यहाँ पर Snake game चाहिए हमें, ठीक है। Python के थ्रू हमें क्या चाहिए, Snake game चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे मुझे क्या देखिए, मैं इसी की हेडिंग को कॉपी कर लेता हूँ, build a snake game with the Python. Okay, चलिए इसको कॉपी कर लेते हैं और हमारे ChatGPT के अंदर जाके इसको पेस्ट कर देते हैं और ये जो Snake है इसको हटा देते हैं यहाँ से। और फिर मैं इसे क्या करता हूँ, रन करता हूँ। चलिए ChatGPT ने अपना काम करना स्टार्ट कर दिया है और ये programming लिख रहे स्टार्ट हो रहा है यहाँ पर और mix your yes Pygame की हेल्प से करेगा। यहाँ पर बोला है Pygame पहले आप इंस्टॉल कर लीजिए, ठीक है। Pygame एक लाइब्रेरी है जिसके थ्रू आप गेम बिल्ड कर सकते हैं अच्छे अच्छे Python के थ्रू। तो वही शुरू हो रहा है यहाँ पर और इसने कोडिंग लिखना स्टार्ट कर दिया है फटाफट फटाफट ये अपनी कोडिंग लिख रहा है और ये काफी अच्छी तरीके से इस गेम को अच्छे तरीके से बिल्ड करेगा। देखिए थोड़ा वेट करते हैं कैसा बिल्ड करता है, किस तरह से दिखता है। ओके, चलिए थोड़ी देर इंतजार करते हैं। तो देखिए इसने गेम अपना बिल्ड कर दिया है, लेकिन इसमें एक छोटी सी प्रॉब्लम आती है। देखिए ChatGPT के अंदर काफी बार आपको ये चीज देखने को मिलेगी कि आपका जो कोड है वो कोड कभी भी वो कंप्लीट नहीं कर पाता है, मतलब काफी लंबा कोड होता है तो ChatGPT उसे कंप्लीट नहीं कर पाता है और बेसिकली बीच में ही उसे ब्रेक कर देता है। लेकिन हमें पता है कि हमारा जो Snake वाला गेम है वो यहाँ पे खत्म नहीं होगा, इसको Snake वाले गेम को थोड़ा और आगे बढ़ना चाहिए था, इसके अंदर आगे और भी कोड होने चाहिए। तो फिर मैं इसके लिए क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे लिख रहा हूँ कंटिन्यू, आपके पास जनरेशन या कंटिन्यू रिस्पॉन्स वगैरह ऐसा लिखते रहता है यहाँ पर, जिससे वगैरह से क्या होगा ये आपके पास कंटिन्यू जनरेट करेगा, आगे से आगे आपका जो कोड है वो जनरेट करने लगेगा। तो मैं इसके लिए अंदर लिखता हूँ कंटिन्यू। ओके, मैंने कंटिन्यू लिखा और कंटिन्यू के बाद में मैंने लिखा यहाँ पर जनरेट, मुझे कंटिन्यू जनरेट करके दीजिए कि इसके आगे क्या होने वाला है यहाँ पर। तो मैंने कंटिन्यू जनरेट लिखा और एक बार फिर से इसे मैंने क्या कर दिया, रन कर दिया। अब ये कंटिन्यू जनरेट मतलब इसके आगे का जो कोड है वो लिखना इसने स्टार्ट कर दिया है। देखिए एक्स वाई लिख दिया और उसके बाद में इसने अपना कोड जो है वो लगातार चलना स्टार्ट हो चुका है और जो उसने कंप्लीट कोड नहीं किया था वो अब पूरा कंप्लीट कोड करके लिखेगा। जब आपके पास कोड बड़ा लेंथी होता है तब ChatGPT क्या करता है, बीच बीच में रुक जाता है और उसके ऊपर आपको यहाँ पे कंटिन्यू जनरेट या कंटिन्यू जनरेशन आपको देना होता है, जिसके हेल्प से आप ये कंप्लीटली काम कर सकते हैं। चलिए हमारा कोड जो है वो रेडी हो चुका है। अब हमें क्या करना है, इसको अपने आ, किसी भी आईडीई में जाके इसको क्या करना है, रन करना है। तो मैं यहाँ पे पाईचार्म का इस्तेमाल कर रहा हूँ और पाईचार्म की हेल्प से मैं इसे क्या करूंगा, रन करूंगा। इसके लिए इसने पहले ही बोला कि आपके पास अपने सिस्टम के अंदर Pygame होना बहुत जरूरी है। तो मैं एक बार चेक कर लेता हूँ मेरे सिस्टम में Pygame है या नहीं है। फिलहाल मेरे सिस्टम में Pygame है, लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा कि Pygame कैसे आप अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर सकते हैं। ओके, मैं यहाँ पे जाके सीएमडी लिखूंगा यहाँ पर और सीएमडी से कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन करूंगा और उसके बाद में मैं यहाँ पे लिखना हूँ pip install, yes pip install और ये लिख दिया मैंने Pygame। यस, मैं पिप इंस्टॉल क्या करने वाला हूँ, Pygame को इंस्टॉल करने वाला हूँ। अच्छा देखिए Pygame जो है आपके पास ये एक मॉड्यूल है या फिर एक तरह से बोल दीजिए एक लाइब्रेरी है जिसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हो, गेम डेवलप कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे Pygame को इंस्टॉल किया है। तो ये Pygame ऑलरेडी मेरे यहाँ पे इंस्टॉल है, इसलिए रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाई दिखाएगा। यदि आपके सिस्टम में नहीं है तो आप इस तरह से अपने सिस्टम के अंदर क्या करें, इंस्टॉल कर लीजिए। चलिए, तो ये मैंने अपना कोड जो है मैंने यहाँ तक लिख दिया है और कंप्लीटली एक्स वाई तक यहाँ पे आया है। चलिए बाकी का जो कोड है वो हम कॉपी करके लेके आते हैं ChatGPT से। तो मैंने बाकी वाला जो कोड है मैंने कॉपी किया एंड कॉपी करने के बाद में मुझे जस्ट यहाँ पे एंटर करते हुए मैंने यहाँ पे भी पेस्ट कर दिया। चलिए ये मेरा कोड तो है वो जो आ चुका है और मैंने कहाँ पे एंटर किया था ये एक बार देख लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे एंटर किया था और ये स्नेक ब्लॉक वगैरह सब कुछ यहाँ पे आ चुका है। और पी वाई क्यू टी अब यहाँ पे बोला है इसको बाहर निकाल दीजिए, लेकिन ये क्या कर रहा है आपके पास यहाँ पर Pygame को क्विट कर रहा है, लेकिन हमें Pygame को क्विट नहीं करना है, हमें हमारे गेम को स्टार्ट करना है। तो इन्होंने बोला है स्टार्ट गेम के लिए आप क्या करें, गेम नाम का जो ये आपका जो फंक्शन है इसे आपको सिंपल सा कॉल करना है, जिसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हो, गेम को प्ले कर सकते हो। तो चलिए मैं एक काम करता हूँ, क्विट से पहले ही इस गेम को लॉन्च कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे जाके आपका जो गेम है इस गेम को मैंने प्ले कर दिया, गेम नाम के फंक्शन को प्ले कर दिया। चलिए इसे हम रन करते हैं और हमारे पास टेस्ट नाम की जो फाइल है इसे रन करते हैं। बिल्कुल हमारा गेम स्टार्ट हो चुका है और चलिए इसे खेलना स्टार्ट करते हैं। ओके, ये खेलना स्टार्ट हो चुका है और ये बहुत ही ज्यादा फास्ट है, लेकिन हाँ गेम बहुत ही शानदार बनाया है ChatGPT ने यहाँ पर और ये गेम मैं बहुत अच्छे ढंग से खेला हूँ। और देखिए बहुत ही प्यारा गेम है और ऐसा ही गेम आपने मैम के थ्रू भी सीखा होगा उस पर्टिकुलर वीडियो से, और यदि वो नहीं सीखा है तो प्लीज उसके लॉजिक सीख लीजिए, क्योंकि वो गेम आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्प करेगा आपके पास Python की स्किल्स को इंप्रूव करने के लिए। तो बस ये आपके पास इस तरह से बहुत ही क्विकली आपने विद इन अ सेकेंड आपने क्या किया, यहाँ पे पाई जीपीटी के थ्रू अपना गेम बिल्ड कर लिया है। और यदि यही बात करें हम मैम के थ्रू, मतलब जो मैम ने ये वीडियो बनाया है यहाँ पर Python के थ्रू आप गेम कैसे बिल्ड कर सकते हैं, बराबर यहाँ पे 37 मिनट मैम ने आपको समझाया है कि किस तरह से आप यहाँ पे गेम बिल्ड कर सकते हैं। और ये 37 मिनट आपको उस वक्त आपको समझ में आएंगे जब आपको इसके बारे में नॉलेज होगी, और यदि आपको नॉलेज नहीं है तो ये 37 मिनट भी आपके लिए वेस्ट है। तो यहाँ पे आपको Python की नॉलेज होना जरूरी है, Pygame की नॉलेज होना जरूरी है, उसके बाद ही आप यहाँ पे काम कर सकते हैं। अब देखिए इसके मैं कुछ प्रोन्स एंड कॉन्स बताने वाला हूं यहाँ पर कि क्या फायदा है और क्या नुकसान है आपका ChatGPT के। देखिए पहला फायदा यह है कि आपके पास यहाँ पे आपके काम को थोड़ा सा आसान कर रहा है यहाँ पर। अब देखिए इसका यूज आप कब कर सकते हैं, तो जब भी आपके पास कोई बहुत ही बड़ी कोडिंग लिखनी हो आपको और उसका ये जो बेसिक पार्ट है यदि आपको उसकी जरूरत है तो फिर आप क्या कर सकते हैं, ChatGPT का हेल्प लेके आप उसके बेसिक कोड को लिख सकते हैं। मतलब आपको पूरा कोड लिखने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर आपका बेसिक कोड आप लिख सकते हैं। अब इसका फायदा कब मिलेगा, जैसे कि आप एक पर्सन है, आप कोई programming दिए है आपको करने के लिए, कुछ प्रोजेक्ट बिल्ड करने के लिए दिया है, एक आपके फ्रेंड को भी दिया है। अब दोनों ChatGPT के में से एक ChatGPT यूज करता है और एक नहीं करता है। जैसे आपका फ्रेंड जो है वो ChatGPT को यूज करता है और आप ChatGPT को यूज नहीं करते हैं, तो आपको उस काम को करने में थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि आप बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं और वो ChatGPT का यूज करता है तो वो बेसिक जो आपका बिल्ड होता है, मतलब बेसिक जो programming होती है यहाँ पर, वो उसे कंप्लीट कर लेगा, उसे जाके एडवांस टू एडवांस फीचर्स देगा। अब जैसे मैं इसी गेम के बारे में बात करूं तो इस गेम के अंदर देखिए इसने काफी हद तक बहुत ही अच्छा गेम बना दिया है यहाँ पर। बस इसमें क्या ड्रॉबैक है कि देखिए स्नेक वाला गेम यदि मैं बहुत ही अच्छे तरीके से बिल्ड करूँ ना यहाँ पर, तो ये जो डॉट है इस डॉट की जगह मैं क्या करूंगा, फ्रूट्स वगैरह लगाऊंगा यहाँ पर, एंड ये जो दूसरा डॉट है जिसे ग्रीन डॉट जिसे हम Snake बोल रहे हैं, उस Snake की जगह मैं यहाँ पे रियल वाला जो Snake की इमेज है दैट्स वो लगाना पसंद करूंगा। तो बस मुझे छोटे छोटे माइनर से चेंज करने पड़ेंगे, मेरा बेस कोड यहाँ पर रेडी है। तो ये एक अच्छा बेनिफिट है। लेकिन इसका एक ड्रॉबैक ये है कि आप अपनी स्किल्स को इंप्रूव नहीं कर पाएंगे। ये कब काम में लेना है, जब आपको पूरी कंप्लीटली नॉलेज हो कि किस लाइन के अंदर क्या काम चल रहा है। अब जैसे देखिए, यदि मुझे Snake वाले गेम के बारे में नॉलेज नहीं होती तो ChatGPT ने एक ड्रॉबैक की थी यहाँ पर, मतलब इसका एक डिसएडवांटेज है यहाँ पर कि ये अपने कोड को कंप्लीट पूरा नहीं करता और बस मैं इसको ही लेके अपना प्रोग्राम रन करता यहाँ पर, तो मुझे बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजन होती कि मेरा प्रोग्राम कहाँ अटका है, किस जगह पर रुका हुआ है। ये बहुत सी प्रॉब्लम फेस होती है यहाँ पर। बस मुझे यहाँ पे नॉलेज है कि हाँ Pygame कैसे काम करता है, लूप कहाँ से शुरू होता है, कहाँ खत्म होता है, आपके पास यहाँ पर फंक्शन कैसे कॉलिंग होती है, फंक्शन कैसे बंद होता है, दैट्स ये बाकी बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो मुझे नॉलेज थी, तब जाके मैंने को पता चला कि हाँ ये प्रोग्राम अभी पूरा कंप्लीटली बिल्ड नहीं हुआ है, तो मुझे कंटिन्यू जनरेशन लिखना चाहिए। और कंटिन्यू जनरेट मैंने जैसे ही लिखा यहाँ पर, तो आपके पास यहाँ पे आगे से आगे मेरा कोड वापस आ गया। नहीं तो आपको नॉलेज नहीं होगी तो आप बिल्कुल भी इसके ऊपर काम नहीं कर सकते। तो I think I hope so समझ में आ चुका होगा कि ChatGPT की हेल्प से आप किस तरह से कोई भी गेम को कैसे बिल्ड कर सकते हैं। आप कोई भी गेम मतलब आप बेसिक बेसिक गेम के जो होते हैं यहाँ पर वो प्रोग्राम लिख सकते हैं, फिर अपने अच्छे से टचअप कीजिए उसके अंदर, <laughs> मतलब बेसिकली बात करें इसको थोड़ा मेक ओवर कीजिए और बहुत अच्छा यहाँ पर एक अच्छा गेम बिल्ड कर सकते हैं Python के से। तो I think I hope so clear समझ में आ चुका होगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा है बिल्कुल हमें कमेंट के अंदर जाके जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो के साथ, तब तक आप हमारे साथ यूं ही बने रहिए। Till then then good bye.